Hello students and welcome back to channel Siraj Shaikh. आज FLEXI BUDGET का लेक्चर नंबर 2 होगा जिसे हम कवर करने वाले नए पॉइंट का flexible budget स्टार्ट करेंगे आज क्लास। चलिए, इन द प्रीवियस क्लास हमने दो सम किया था FLEXI BUDGET का। और FLEXI BUDGET मतलब अपनी बजट को फ्लक्चुएट करना, बराबर है। अब बजट के अंदर क्या होता है, खर्चा, कभी-कभी फायदा। अब फायदा जो होता है वो बजट बढ़ाने और कम करने से होता है। तो यहाँ पे हमको वही सीखना है कि अगर हम एक्सपेंसेस बढ़ा रहे हैं तो क्या मुझे प्रॉफिट हो रहा है, या एक्सपेंसेस कम हो रहा है तो प्रॉफिट हो रहा है या नहीं हो रहा। अब तक जितने भी सम हमने किए उसमें प्रॉफिट का कोई लेन देन नहीं था, सिर्फ एक्सपेंसेस का बाइफर्गेशन था। आपने ये वाला सम पिछले लेक्चर में किया था जिसमें हमने एक्सपेंसेस निकाला था, इसमें भी एक्सपेंसेस ही निकाला था, बराबर है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट सम। शायद ये भी हो गया था क्या? नहीं ना, अ, अगर नहीं हुआ तो अब ये तो शायद एनिमेशन नहीं है, ऑलरेडी दिया हुआ है। नेक्स्ट लेक्चर में इसको भी करवा देता हूँ। अभी बढ़ता हूँ टेक्स्ट बुक में सम नंबर 6 की तरफ। ये शायद नहीं हुआ था, पिछले सम का ही पार्ट है इसलिए इसका एनिमेशन नहीं है। तो sum number text book page number 18 sum number 6 करते हैं। एबीसी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी प्रोड्यूस 7500 unit by utilising 75% supply you supplies you the following cost information. Supplies you the following cost of information. अच्छा, अ, 75% के हिसाब से कितना यूनिट होता है? 7500। तो 100 के हिसाब से कितना हो जाएगा? 10,000। अगर 75% 7500 है तो 100% कितना? आई होप जो मैंने बोला वो लैंग्वेज समझ में आया है। अगर नहीं समझ में आया है तो उसको मैं सॉल्व करके बता देता हूँ। अगर 7500 कितना परसेंट है? 75% है, तो 100% कैपेसिटी कितना आएगा? क्रॉस मल्टीप्लाई 7500 इंटू 100 डिवाइड बाय 75, तो 100% कैपेसिटी कितना होगा? अरे बात समझ में आ गया क्या? तो इसे हम लोग 100% कैपेसिटी, कोई भी सम सॉल्व कर रहे हो तो 100% निकाल के रखो, आपके लिए बेनिफिशियल है, ठीक है। अ, बीकॉम थोड़ा सा आवाज़ कम, हाँ। अ, तो अब 100% कैपेसिटी तो मिल गया। तो कॉस्ट इन्फॉर्मेशन ऑफ 75% ऑफ कैपेसिटी फॉर 7500 दिया हुआ है। हमको क्या करना है? It is you are required to prepare a flexi budget for 50%, 75%, 100%। तो 75% दिया था, 50% और 100% के लिए मुझे बनाना है। तो यहाँ पे 75% कितना है? 7500। तो 50% कितना आएगा? 10,000 का 50% कितना आएगा? 5,000। और 100% तो 10,000, वो तो हमने पहले ही फाइंड कर लिया। इस क्वेश्चन में जैसे पिछले सम में, अ, रेट पर यूनिट टोटल नहीं था, खाली कॉस्ट था। इधर हमने एक नया कॉलम बनाया है rate per unit and cost, क्योंकि क्वेश्चन में बोला है कि आपको पर यूनिट फाइंड करना, और यहाँ पे जो क्वेश्चन में कहीं पे आप देखो ना पर यूनिट का कुछ तो इन्फॉर्मेशन रहेगा नहीं, मैंने देखा नहीं, अपन देखते ही क्वेश्चन रीड करता हूँ फिर अपने को मालूम पड़ जाएगा। सबसे पहला मटेरियल का खर्चा दिया है, लेबर का खर्चा दिया है, डायरेक्ट एक्सपेंस का खर्चा दिया है, फैक्ट्री ओवरहेड्स का खर्चा दिया है, ऑफिस का खर्चा दिया है, सेलिंग का खर्चा दिया है। एडजस्टमेंट में बोला है मटेरियल का, लेबर का और वेजेस का expenses are variable in cost. Very important point, variable in cost. जब भी वेरिएबल इन कॉस्ट बोला है तो हमेशा याद रखो वेरिएबल खर्चा, variable expenses is always in, is always in rate per unit, is always in rate per unit. समझ में आया क्या? और fixed expenses is always at cost. Cost, fixed expenses cost पे काम करता है, variable expenses rate per unit पे काम करता है। मतलब जब भी वेरिएबल एक्सपेंसेस में कुछ भी बदलाव करना है तो रेट पर यूनिट में चेंज करेंगे, कॉस्ट में चेंज नहीं करेंगे। और फिक्स्ड की बात करेंगे तो कॉस्ट में चेंज करेंगे, रेट पर यूनिट पे चेंज नहीं करेंगे। बात समझ में आ गया क्या बेटा? थोड़ा सा आवाज कमी रखना, अगर ऐसा चाहिए तो बाजू की क्लास में बैठ जाओ अगर कुछ डिस्कस कर रहे तो। डन है यहाँ तक जो पॉइंट बोला समझ में आया? यहाँ पे बोला है कि मटेरियल, लेबर और एक्सपेंसेस, मटेरियल, लेबर और एक्सपेंसेस तीनों क्या है? वेरिएबल है। Factory overheads per unit, per unit मतलब वेरिएबल, जब भी पर बोला है मतलब वेरिएबल है। Factory overheads per unit increase by 10%। Factory overheads, हाँ भाई, मतलब ये भी वेरिएबल ही हो गया। If the capacity utilization goes down below 75%, अगर 75% से कम होता है तो फैक्ट्री ओवरहेड्स का खर्चा दस टक्का बढ़ेगा। And decrease by 15% if capacity utilization go above 15%। अगर आपका फैक्ट्री ओवरहेड्स 75% से कम होता है तो वेरिएबल खर्चा यानी कि फैक्ट्री ओवरहेड्स का खर्चा 10% बढ़ जाएगा। और अगर वो 75% के अबाव जाता है तो आपका जो खर्चा है वो पंद्रह टक्का कम होगा। क्लियर? मतलब इनडायरेक्टली वो कहना चाह रहा है ये भी वेरिएबल खर्चा ही है, क्योंकि पर यूनिट बोला है और पर यूनिट मतलब वेरिएबल होता है। मंगू समझ में आया? मंगू आगे क्या दिया है? Office overheads are fixed overhead, specify कर दिया भाई ये तो फिक्स्ड इन नेचर है, फिक्स्ड इन नेचर को कुछ भी करने का नहीं, पिछले लेक्चर में बता दिया। सेलिंग ओवरहेड्स वापस से पर यूनिट आ गया, increase by 20% if the capacity utilization goes down below 7, जैसे इसके लिए था वैसे ही सेम, मतलब ये तो फिक्स्ड है, और ये वेरिएबल है। It is a policy of the company to charge profit, yes यहाँ पे नया on the selling price, profit on selling price. बाकी कुछ भी नहीं है। सेलिंग पच्चीस टक्का डिक्रीज होगा, वो जो जैसा था वैसे करेंगे स्टार्ट। चलिए सबसे पहला वेरिएबल एक्सपेंसेस लिखते हैं। वेरिएबल एक्सपेंसेस सबसे पहला आएगा मटेरियल। मटेरियल कितना है, कितने यूनिट के लिए? तो सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड कितने यूनिट के लिए? सात हजार पाँच सौ के लिए। दो जीरो दो जीरो वन जा सौ रुपये आएगा पर यूनिट आएगा, तो मटेरियल सौ रुपये आया। रेट पर यूनिट कितना? सौ। कॉस्ट कितना? अरे ये समझ में आ गया, समझा पक्का? यहाँ पे भी सौ रुपया ही रहेगा पर यूनिट, तो मटेरियल का सेम है ना। क्या बोला था? Material labour expenses are variable. तो एक यूनिट मुझे अगर सौ में पड़ रहा है तो इधर भी रेट पर यूनिट सौ ही रहेगा, बट यहाँ पे यूनिट कितना लिया जाएगा? तो इधर कितना आएगा? पाँच हजार इंटू सौ, पाँच लाख। इधर भी सौ रुपये ही रहेगा, लेकिन यूनिट कितना लिया जाएगा? दस, तो ये दस लाख हो जाएगा। समझा या बाउंसर गया? समझा पक्का? उसके बाद लेबर की बात करेंगे। लेबर कितना है? छह लाख, बट कितने यूनिट्स के लिए? सात हजार। तो एक यूनिट का कितना? दो जीरो दो जीरो कैंसिल करो, छह हजार डिवाइड बाय सेवेंटी फाइव करो, कितना आ रहा है? तो अस्सी रुपया क्या आ जाएगा वेरिएबल खर्चा। इधर भी अस्सी रहेगा, इधर भी अस्सी रहेगा, इधर भी अस्सी रहेगा, खाली इसका क्या बदलेगा? यूनिट्स। और दरवाजा बंद कर देना। एटी इंटू सिक्स कितना है? सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, छह लाख आएगा। एटी इंटू पाँच करोगे पाँच लाख आएगा। एटी इंटू दस करोगे आठ लाख आएगा। अरे बराबर। लेबर के बाद जाते हैं। लेबर कितना है? तीन लाख। कितने यूनिट का है? सात हजार पाँच सौ। तो तीन लाख को डिवाइड बाय सात हजार पाँच सौ करो, कितना आता है पर यूनिट? चालीस रुपया पर यूनिट आ रहा है। तो चालीस इसके लिए भी, चालीस इसके लिए भी और चालीस इसके लिए भी। अब जितना यूनिट है उतने से मल्टीप्लाई। सात हजार पाँच सौ है तो तीन लाख, चालीस इंटू पाँच हजार दो लाख, चालीस इंटू दस फोर लैक्स। समझ में आ गया? वेरिएबल खर्चा समझ में आया? फैक्ट्री ओवरहेड्स कितना है? Four lakh fifty thousand divided by सात हजार पाँच सौ करो, कितना आ रहा है? साठ रुपया। तो इसका कॉस्ट है साठ रुपया। अब ट्विस्ट अब है क्योंकि इसके ऊपर एडजस्टमेंट था। फैक्ट्री ओवरहेड्स के बारे में बोला था कि दस टक्का बढ़ेगा अगर कैपेसिटी यूटिलाइजेशन 75% से कम होता है। भाई ये तो पचास टक्का हुआ, मतलब 75% से कम हुआ। तो अगर 75% से कम होता है तो जो पर यूनिट का खर्चा है वो दस टक्का बढ़ जाएगा। तो पर यूनिट का खर्चा कितना था? साठ। कॉस्ट पे नहीं, पर वेरिएबल खर्चा किस पे कैलकुलेट होता है? पर पे। तो साठ का दस टका मतलब छह रुपया बढ़ेगा, तो यहाँ पे सिक्सटी सिक्स हो जाएगा। समझा क्या बाउंसर गया?
नहीं समझा, वापस। Factory overheads per unit increase by 10% if capacity utilization goes down below 75। अभी यहाँ पे कितना परसेंट मैंने प्रोड्यूस किया है, तो 75% से तो कम प्रोड्यूस किया ना। 75% से ज़्यादा मतलब 76, 77, 100 तक, 75 से कम मतलब 74, 73, 7, तो 50 टका तो 75% से कम हो गया। अब जब कम होगा, यूनिट कम होगा, तो उसने बोला खर्चा बढ़ जाएगा पर यूनिट, क्योंकि वेरिएबल है तो वो किस पे चेंजेस करने का, पर कॉस्ट पे नहीं। समझ में आया? वेरिएबल मैंने ये लिख के दिया, वेरिएबल खर्चा रेट पर यूनिट में चेंज करने का और फिक्स खर्चा कॉस्ट में चेंज करने का। समझ में आया? तो अब मेरा फैक्ट्री ओवरहेड्स पहले कितना था, 60 रुपया, ये पर यूनिट है, वो 100% के लिए भी वही रहेगा। लेकिन उसने बोला कि अगर आपका कैपेसिटी 75% से कम होता है तो पर यूनिट का खर्चा 10 टक्का बढ़ेगा। तो 60 का 10 टक्का कितना आएगा, 6 रुपया। तो 6 रुपया बढ़ेगा तो ये कितना हो जाएगा, और यूनिट तो सेम रहेगा ना 5000, तो 66 इंटू 5000 कर लो, 3,30,000। समझ में आ गया? हाँ सर, अगर हमने, अ, 4,55,000 में 10 टक्का ऐड कर दिया तो चलेगा क्या? देख लो करके आएगा क्या? नहीं आएगा। तुम 10 टक्का ऐड करोगे तो 4.5 लाख में 10 टक्का फोर्टी फाइव, फोर लाख नाइन्टी फाइव हो जाएगा ना। है क्या 4,95,000? क्योंकि ये जो यूनिट है वो कितने के लिए है, 7,005, और ये जो है वो एक यूनिट का है, इसलिए पर यूनिट में चेंज करते हैं, कॉस्ट में चेंज नहीं करते हैं। समझ में आ गया? अब आगे उसने बोला है कि डिक्रीज होगा 15% अगर कैपेसिटी गोज अबव 75% बाय 100%, मतलब 75% के ऊपर हो गया। अब जब ऊपर हो गया तो जो भी तुम्हारा पर यूनिट कितना था, अब ये कितना कम हो जाएगा, 15% कम होगा। तो 60 का 15% निकालो, 9 रुपया आएगा। तो 60 में अगर 9 रुपया कम होता है मतलब 51 रुपीज हो जाता है। 51 इंटू 10,000 करो, 5,10,000। कॉस्ट समझ में आया? यही है तुम्हारा FLEXI BUDGET, समझा? आगे ऑफिस ओवरहेड तो फिक्स था, इसको बाद में सॉल्व करते हैं, फिक्स में दिखाएंगे। अभी अपन वेरिएबल का कैलकुलेशन कर रहे हैं इसलिए आप चाहिए तो इधर लिख सकते हो, कोई इशू नहीं है। सेलिंग ओवरहेड्स में सेम था, selling overheads per unit increase होगा कितना percent, if capacity goes down below, और डिक्रीज होगा 25 टका कैपेसिटी गोज, जैसा इसके लिए था वैसे ही। तो पहले पर यूनिट निकाल लेते कितना है, तो सेलिंग ओवरहेड्स कितना है, 1.5 लाख। कितने यूनिट्स के लिए, तो एक यूनिट का कितना आ रहा है? तो बाय सेलिंग ओवरहेड बीस रुपये आ रहा है। इधर तो सेम ही रहेगा, इसको तो कोई करना नहीं है। अगर 75% से कम होता है तो सेलिंग ओवरहेड्स इंक्रीज होगा बीस टक्का, क्योंकि वो कम हो रहा है। तो बीस का बीस टक्का बढ़ाएंगे तो चार रुपया बढ़ेगा। बीस का बीस टक्का लोगे तो चार रुपया बढ़ेगा ना, तो मतलब चौबीस रुपया हो जाएगा। यूनिट कितना रहेगा इसका? तो चौबीस इंटू पाँच कर लो, एक लाख बीस, परफेक्ट है। समझ में आ गया ये? समझा मंगू? मंगू आगे बोला है कि अगर कैपेसिटी पचहत्तर के ऊपर जाता है तो पच्चीस टक्का कम होएगा। तो बीस का पच्चीस टक्का निकालो, पांच रुपया कम होएगा। तो बीस में पांच रुपया कम होएगा मतलब पंद्रह रुपया होएगा। अरे समझ में आ गया? तो ये कितना होएगा? पंद्रह रुपया। यूनिट कितना है? दस। पंद्रह इंटू दस करो, कितना आ रहा है? एक लाख पचास। और कोई वेरिएबल एक्सपेंसेस है क्या? नहीं। चाहिए तो इसका टोटल कर लेंगे। पर यूनिट का करना तो पर यूनिट का, नहीं तो डायरेक्टली कॉस्ट का टोटल कर लो, चलेगा। आप टोटल कर लिया। अब एक ही चीज बाकी है, फिक्स्ड। तो भाई फिक्स्ड एक्सपेंसेस में एक ही है, ऑफिस ओवरहेड्स। कितना है? तीन लाख। सबके लिए तीन लाख? यस। इसको यूनिट से कोई लेन देन होता है क्या? नहीं। आप सात हजार पाँच सौ का खर्चा दिखाओ या कुछ भी कराओ, हमारे लिए फिक्स्ड जो रहेगा वो फिक्स ही रहेगा। सब में क्या क्या लिखना है? तीन लाख, तीन लाख, तीन लाख। सर ये चालीस कैसे आया? यूनिट कितना था? ये तीन लाख साठ कैसे आया? यूनिट कितना था? सर ये तीन लाख, ये यूनिट कितना आया? डिवाइड बाय दस किया। यहाँ पे रेट पर यूनिट निकालने की जरूरत नहीं है, फिक्स्ड में रेट पर यूनिट का काम नहीं होता है। बात समझ में आ गया क्या? अब वेरिएबल खर्चा प्लस फिक्स खर्चा करेंगे तो टोटल कॉस्ट आ जाएगा। चलिए टोटल कॉस्ट करते हैं, पहले फिक्स का टोटल कर लिया। अब बाईस लाख पचास प्लस सीधा प्रॉफिट डाल दिया क्या? बाईस लाख पचास प्लस पच्चीस लाख पच-, ना ऐड कर दिया शायद, हाँ हाँ ऐड किया, तीन लाख डायरेक्टली ऐड किया। बाईस लाख पचास प्लस तीन लाख पच्चीस लाख, पंद्रह लाख पचास प्लस तीन लाख अठारह पचास, अट्ठाईस साठ प्लस तीन लाख, अ, thirty one sixty already add किया है। मतलब उसने फिक्स कॉस्ट का टोटल नहीं निकाला, डायरेक्टली ऐड कर। ये समझा ना क्या बोल रहा मैंने? हाँ। अब आता हूँ प्रॉफिट के ऊपर, जरा ध्यान दो। It is a policy of the company to charge profit twenty percent on, देखो आपको इलेवेंथ में ट्वेल्थ में ही बताया, cost plus profit equals to sales, बराबर है। अगर प्रॉफिट ऑन सेल्स बोला है तो सेल्स को हंड्रेड लिखने का, अगर प्रॉफिट ऑन कॉस्ट बोला है तो कॉस्ट को हंड्रेड लिखने का। ये बात मैंने बार बार बोला है, बराबर। तो अभी इस क्वेश्चन में क्या बोला है जरा बताओ। प्रॉफिट ऑन तो सेल्स को हंड्रेड, प्रॉफिट कितना कमाने का उसको बीस, तो इसका कॉस्ट कितना होगा?
और कॉस्ट ही मुझे मालूम है ना, जब मतलब कितना परसेंट मुझे वैल्यू मालूम है, तो मुझे कितना परसेंट चाहिए। चलिए कैलकुलेट कर, लॉजिक समझा कैसे। पच्चीस लाख पचास हजार कितना परसेंट है कॉस्ट, एटी परसेंट, तो बीस टक्का प्रॉफिट कितना, क्रॉस मल्टीप्लाई होएगा, पच्चीस लाख पचास हजार into twenty divided by eighty, six lakh thirty seven. अरे समझा। इधर आते हैं, अठारह लाख कितना है, अठारह लाख पचास हजार कितना परसेंट है, वेरी गुड, कितना परसेंट निकालना है, क्रॉस मल्टीप्लाई
Four
four lakh sixty two thousand five hundred आ रहा है, इधर फाइव हंड्रेड, टाइपिंग नहीं हुआ रहेगा फिर फाइव, ठीक है, समझाइए। फिर यहाँ पे आते हैं थर्टी वन लाख सिक्सटी थाउजेंड कितना परसेंट है, एटी परसेंट है, तो ट्वेंटी परसेंट कितना, सेवन लाख नाइन्टी थाउजेंड। अरे बात समझा। अब कॉस्ट में प्रॉफिट ऐड करेंगे तो क्या मिल जाएगा, अभी आपको फॉर्मूला बताया था, cost plus profit equals to, तो ये मेरा कॉस्ट है, ये मेरा प्रॉफिट है, तो मुझे क्या मिल जाएगा, सेल। तो सेल्स निकालने हैं कैसे, ये कॉस्ट ये प्रॉफिट ऐड करेंगे तो अपने को क्या मिल जाएगा, सेल्स। पच्चीस लाख पचास हजार plus six lakh thirty seven five hundred, thirty one lakh eighty seven thousand five hundred. बात समझा। सिमिलरली इधर भी सेम फाइव हंड्रेड, इधर भी same. Any doubt? Concept of flexi budget समझ में आया? पक्का हंड्रेड परसेंट। इसका दूसरा वे भी प्रेजेंटेशन का है, बट पहले ये समझ लो, फिर अदर वे भी मैं बता दूंगा तुम लोग। अंडरस्टूड सम? बाउंसर गया पक्का ना? चलिए टेक्स्ट बुक में पेज नंबर अठारह ही रहेगा शायद, सम नंबर सेवन देख लो, अठारह के उन्नीस है, सम नंबर सेवन बीस पे है, चलो बीस पे। A factory produce, a factory is currently working at fifty percent capacity and produce ten thousand. Fifty percent अगर दस हजार है तो हंड्रेड परसेंट, आधा अगर दस हजार है तो पूरा कितना आएगा, फिफ्टी परसेंट मतलब हाफ ना। तो अगर पचास परसेंट दस हजार है तो हंड्रेड परसेंट कितना, इसका डबल ही होगा ना। तो ten thousand into hundred divide by fifty करो, बीस हज़ार आएगा। और ये बीस हज़ार यूनिट जो है वो कितना परसेंट कैपेसिटी है, हंड्रेड परसेंट। प्रिपेयर करना है flexi budget and Estimate the profit of the company when it work at 60% and 80% capacity. तो 60%, 80% और 50% ऑलरेडी दिया है। तो अगर 50% 10,000 है तो 20,000 का 60% कितना आएगा और 20,000 का 80% कितना आएगा? अरे यूनिट समझ में आ गया, unit cost, unit cost, unit cost. इसमें कुछ भी डाउट है? पक्का? चलिए अब देखते हैं। At 60% working raw material cost increase by, मतलब अगर आप 60% पे जाओगे तो आपका जो रॉ मटेरियल का खर्चा है वो 2% बढ़ जाएगा, सेलिंग प्राइस 2% कम हो जाएगा। एट 80% मटेरियल का कॉस्ट बढ़ जाएगा, सेलिंग का प्राइस कम हो जाएगा। At 50% capacity working production cost is 180 per unit. Production का खर्चा 180 रुपया पर यूनिट है और वो बेच रहे कितने में है? ये 50% का डिटेल दिया है, 60 और 80 का नहीं दिया, मतलब ये कॉस्ट दिया है और ये सेल्स दिया है। The unit cost of 180, 180 रुपया का बाइफर्केशन, 100 रुपया, 30 रुपया, 130 हो गया, 160 हो गया, 180 हो गया। तो खर्चा 180 total, fix cost plus variable cost तो टोटल कॉस्ट होता है ना, तो टोटल कॉस्ट कितना आने वाला है? 180, लेकिन वो 50% का आने वाला है। और हम बेच रहे कितने में? दो सौ मत, अ, बीस रुपया मेरा क्या है प्रॉफिट, बट वो किसका इंफॉर्मेशन है? इसका दिया है। और कुछ बोला है क्या? चलिए स्टार्ट कर। मटेरियल का पहला मटेरियल लिख देता हूँ, वेरिएबल कॉस्ट। मटेरियल में 50% मटेरियल कितना है? 100 रुपया। यूनिट कितना है? तो 10,000 इंटू 100 करोगे 10 लाख। बट उसने बोला है 60% पे जाओगे तो मटेरियल का प्राइस क्या होगा? 2%। तो किसका बढ़ेगा? 100 का 2% बढ़ेगा, तो 100 का 2% तो 2 रुपया बढ़ेगा, 100। यूनिट कितना लिया जाएगा? यूनिट कैसे आया समझा? कैसे आया? हमने 100% निकाला इसका 20,000 और 20,000 का कितना परसेंट लिया? 60%, तो आएगा 12,000। अब 20,000 कैसे आया ये समझा? 50% है 50, बराबर ना? चलो ठीक है, तो 102 इंटू 12 कर लो, 12,24,000। 16,000 कैसे आया? 20,000 का 80% निकाला। अब इसके बारे में बोला है एट 80% रॉ मटेरियल कॉस्ट कितना बढ़ेगा? तो 100 का 5% बढ़ेगा ना, 102 का बढ़ेगा क्या? नहीं, 100 का 5% मतलब 5 रुपया बढ़ेगा। यूनिट कितना रहेगा? तो करो सोलह लाख अस्सी हजार, समझा। आ, उसके बाद है लेबर। लेबर के बारे में कुछ भी नहीं बोला है, तो लेबर पहले कितना था भाई? तीस, अभी भी तीस रहेगा। यूनिट कितना था? दस, तीस, बारह, तीस, सोलह। एनी डाउट? नहीं समझा? कौन सा वाला? लेबर का दिया है ना तीस रुपया, तो मैंने तीस रुपया लिखा, पर यूनिट ही दिया था ना। यूनिट कॉस्ट मतलब पर यूनिट का कॉस्ट, लेबर का पर यूनिट का कॉस्ट कितना है, तो वो तीस ही रखा। इधर इसके बारे में बोला बदलेगा बदलेगा, कुछ बोला है क्या? इसके बारे में कुछ बोला है क्या? तो जो पहले था अभी भी वही रहेगा ना, तीस में लाए तो तीस रुपये ही रखेंगे ना, उसको क्यों बदलेंगे। फिर उसने बोला है सेलिंग के ऊपर, दोनों में सेलिंग मतलब फैक्ट्री ओवरहेड्स के बारे में भी कुछ नहीं बोला, बट फैक्ट्री ओवरहेड्स ने लिख के दिया है कि तीस रुपया पर यूनिट का खर्चा है, जिसमें फोर्टी परसेंट क्या है, अगर फोर्टी परसेंट फिक्स है तो सिक्सटी परसेंट वेरिएबल है, तो तीस का सिक्सटी परसेंट निकालो, तीस का सिक्सटीन परसेंट अठारह रुपया, फैक्ट्री ओवरहेड्स अठारह रुपया। अरे समझ में आ गया। अब ये अठारह सबके लिए रहेगा क्योंकि उसके ऊपर कोई एडजस्टमेंट ही नहीं दिया है। तो अठारह इंटू दस हजार, अठारह इंटू बारह हजार, अठारह इंटू सोलह, जितना यूनिट उसका खर्चा उतना बढ़ते रहेगा। समझ में आ गया। सेलिंग खर्चा, सॉरी एडमिन ओवरहेड, सेलिंग तो अलग से दिया है भाई, इधर सेलिंग नहीं दिया है। सेलिंग प्राइस विल, अच्छा वो इसके लिए सेल्स के लिए दिया, छोड़ो जाने दो। अब एडमिन ओवरहेड्स के अंदर बीस रुपया खर्चा है, जिसमें फिफ्टी परसेंट क्या है, एडमिन ओवरहेड्स पे आ जाता हूँ। दस रुपया यूनिट, दस मतलब एक लाख, दस रुपया, दस रुपया, इतना ही वेरिएबल खर्चा है। टोटल ऐड कर लेंगे तो टोटल वेरिएबल एक्सपेंसेस मिल जाएगा। चलिए टोटल वेरिएबल एक्सपेंसेस दस लाख, तेरह लाख, चौदह लाख, पंद्रह लाख अस्सी, बारह, पंद्रह, सत्रह, अठारह लाख, अठारह लाख, कैलकुलेटर नहीं है अपने पास, मैं कर रहा हूँ तो तुम लोग बैठे हैं बराबर से। अठारह लाख, अठारह, उन्नीस, सोलह और ये बीस, तीस, चालीस, अठारह, उन्नीस, उन्नीस लाख बीस या अठारह लाख बीस, उन्नीस लाख बीस, सोलह, बीस, बाईस, तेईस, तेईस और चौबीस, चौबीस, twenty four, twenty six lakh eight thousand. हाँ बराबर ही रहेगा सर। ये हो गया। अब आ जाते हैं फिक्स के ऊपर, क्योंकि यहाँ पे दो फिक्स खर्चे थे, फैक्ट्री ओवरहेड्स और एडमिन। फोर्टी परसेंट फिक्स है ना, तो जरा ध्यान देना कैलकुलेशन। फोर्टी परसेंट फिक्स है तो फोर्टी परसेंट निकालो, कितना आ रहा है? बारह रुपये। बारह इंटू दस करोगे कितना आएगा? एक लाख बीस, बराबर। अब ये जो एक लाख बीस है, ये एक लाख बीस ही रहेगा, ये बदलेगा क्या?
एक लाख बीस ही रहेगा, खाली क्या बदलेगा इसका पर यूनिट, क्योंकि इधर बारह है तो बारह से डिवाइड किया, इधर सोलह है तो सोलह से डिवाइड। समझ में आया? फिक्स्ड हमेशा फिक्स्ड ही रहता है, वो बदलता नहीं है। उसको सेवेंटी परसेंट का फिफ्टी परसेंट कैपेसिटी से कोई लेन देन नहीं है। डन। अब एडमिन में दस रुपया था, इंटू दस एक लाख। अभी एक लाख इधर है तो इधर भी कितना रहेगा, इधर भी कितना रहेगा, एक। इधर यूनिट था बारह से डिवाइड किया, इधर यूनिट था सोलह से डिवाइड किया। अब फिक्स खर्चा प्लस वेरिएबल, ये दो वेरिएबल खर्चा है ना, दोनों को ऐड करेंगे तो टोटल फिक्स्ड कॉस्ट इधर आएगा दो लाख बीस, इधर दो लाख बीस, इधर दो लाख बीस, बराबर है। अब दोनों को ऐड करेंगे तो टोटल कॉस्ट मिल जाएगा पंद्रह लाख अस्सी प्लस दो लाख बीस सत्रह अठारह लाख। अ, इधर आ जाए, इधर अठारह लाख आना भी चाहिए था क्योंकि एक सौ अस्सी है, दस हज़ार यूनिट तो उतना ही आना चाहिए था। एक सौ अस्सी रुपया पर कॉस्ट था ना, अपना कॉस्ट तो वही है। इधर का कॉस्ट निकाला, इधर का कॉस्ट निकाला। अब आते हैं सेलिंग प्राइस के ऊपर। इधर तो बोल दिया है कि एक सौ अस्सी है, दो सौ है, तो इसका प्रॉफिट कितना रहेगा, यूनिट कितना है, इधर तो बोल दिया था। आगे बोला है एट सिक्सटी परसेंट में selling price fall by two percent. भाई इधर सेलिंग प्राइस कितना था, दो सौ था, तो दो सौ माइनस टू परसेंट, दो सौ का टू परसेंट मतलब चार रुपया। तो अगर चार रुपया कम होता है मतलब वन नाइन्टी सिक्स, तो इसका मतलब है कि यहाँ पे जो सेलिंग प्राइस आएगा वो कितना आएगा, जबकि हमारा खर्चा कितना हुआ है। अब ये खर्चा कैसे आया, ये कैसे आया, देखो सबका पर यूनिट का टोटल लिया ना, तो one seventy eight point three three और इसका कॉस्ट कितना है वन नाइन्टी सिक्स, तो वन नाइन्टी सिक्स सेलिंग प्राइस है, बनाया था one seventy eight point three three, तो जो डिफरेंस है वो क्या रहेगा, प्रॉफिट। वन नाइन्टी सिक्स में बेचा, खरीदा कितने में था वन, तो प्रॉफिट है ना, तो माइनस करो कितना आ रहा है, एटीन पॉइंट में रहेगा ना, कितना सिक्स सिक्स, तो पॉइंट डालना है ना बेटा, one seventy eight point three three और वन नाइन्टी सिक्स है, तो वन नाइन्टी सिक्स में one seventy eight point seventeen point six six. अब यूनिट कितना लोगे, बारह हज़ार, तो सेवनटीन पॉइंट सिक्स सिक्स पूरा कैलकुलेटर पे लेना क्योंकि रिकरिंग नंबर है ना, तो seventeen point six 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 पूरा कैलकुलेटर पे लो, उसको बारह हज़ार से मल्टीप्लाई करो, कितना आ रहा है, कितना आ रहा है, दो लाख बारह हज़ार चालीस। अगर आपने पूरा लिया है तो, पूरा लिया है तो दो लाख बारह हज़ार चालीस, अगर आपने राउंड फिगर कर दिया रहेगा तो बार-, दो लाख बारह हज़ार जीरो फोर ऐसा कुछ रहेगा, तो इसके लिए उसको इग्नोर किया, बट दो लाख बारह हज़ार अजम्पशन, कोई इशू नहीं है। दो डिजिट तक लोगे तो प्रॉब्लम आएगा, पूरा लोगे तो कोई इशू नहीं आता है। तो इधर हमने कितना लिखा, दो लाख बारह। इधर आते हैं एट्टी परसेंट कैपेसिटी पे क्या बोला है, cost increase, sorry selling price fall by five percent. तो पहला सेलिंग प्राइस कितना था, दो सौ था, अब फाइव परसेंट मतलब दस रुपया कम होएगा, मतलब इधर कॉस्ट कितना आएगा, तो इसका सेलिंग प्राइस कितना लिखने का, एक सौ तो पहले सेलिंग प्राइस लिखना है 190, कॉस्ट कितना है 176.7, तो डिफरेंस जाएगा वो मेरा क्या रहेगा, प्रॉफिट। 190 में 176.75 माइनस करो, समझ में आया। यूनिट कितना, तो 13.25 इंटू 16,000, समझ में आ गया, समझा। अब क्या भाई ऐड कर दो, आपका सेल्स इज रेडी। पहले सेल्स ही करना चाहिए था इधर, बट एनिमेशन ऊपर नीचे हुआ है। पहले सेल्स लिखेंगे और फिर डिफरेंस अपन क्या निकालेंगे, प्रॉफिट। बात समझा ये पक्का? एनी डाउट? समझ में आ रहा है बजट क्या है? पक्का समझ रहा है? Last sum for the day और फिर वाइंड अप करते हैं। जो पहला सम हमने किया था सेम है, आज जो स्टार्ट किया था वैसे ही। The budget output of factory is producing single product and at it optimum capacity. Optimum मतलब 100% कैपेसिटी। ऑप्टिमम कैपेसिटी का मतलब है 100% कैपेसिटी कितना है, 6400 यूनिट पर एनम, और total cost of 1,76,648, ये जो खर्चा है उसका डिटेल दिया है। अब उसके खर्चे में फिक्स खर्चा भी है, फिर वेरिएबल खर्चा भी, कितना कितना खर्चा है वो दिया है। Prepare a flexi budget at 50% and 75% assuming that selling price is 40 per unit and fixed admin overheads are rupees 3600। अब अपने को ये अजम्पशन लगाना है कि 50% पे बजट कितना आएगा, 75% पे कितना आएगा, और हमारा जो सेलिंग प्राइस है वो कितना होना चाहिए, 40 रुपये पर यूनिट होना चाहिए। उसके अलावा फिक्स्ड एडमिन ओवरहेड्स कितना आना चाहिए, 3600। अब देखते हैं इसका क्या करना है। चलिए फर्स्ट 50%, 60%, सॉरी 50%, 75% एंड 100%। 100% कितना है, मैं नहीं बोल रहा, ऑप्टिमम बोला है ना, तो इसका 50% कितना आएगा और इसी का 75% कितना आएगा।
तीन हजार दो सौ।
यूनिट समझ में आ गया। चलिए सबसे पहला variable cost. Variable cost direct material का खर्चा कितना दिया है, 49,280। कितने यूनिट्स के लिए दिया है, तो क्या करोगे, 49,280 डिवाइडेड बाय 6,400 करो, कितना आता है, सेवन पॉइंट, तो 7.7। यूनिट कितना, 6,400, 49,280 आ जाएगा। इधर भी कुछ चेंजेस करने बोला है क्या उसने, नहीं, तो 7.7 ही रहेगा। यूनिट्स कितना रहेगा, 3,200। चलो करो मल्टीप्लाई, कितना, ट्वेंटी, ट्वेंटी टू सिक्स फोर्टी, देख लो 3,200 इंटू सेवन पॉइंट सेवन,
twenty four.
Twenty four आ रहा है, तो फिर करेक्शन हो सकता है, 24,640, ठीक है। इधर भी सेवन पॉइंट फाइव सेवन ही रहेगा, अ, 4,800 से मल्टीप्लाई करो, Thirty six nine sixty. फिर ये सब वेरिएबल है, बोल दिया उसने। लेबर एक लाख दो हजार चार सौ कितने यूनिट का है? तो एक लाख दो हजार चार सौ डिवाइड बाय क्या करोगे? छः हजार चार सौ, सोलह रुपया। यूनिट कितना? छः हजार चार सौ, एक लाख दो हजार ही आएगा यहाँ पे भी, बराबर है। नेक्स्ट इधर सिक्सटीन, तीन हजार दो सौ मल्टीप्लाई कर लो, कितना? फिफ्टी वन टू हंड्रेड। यहाँ पे हाँ सिक्सटीन फोर थाउजेंड एट हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर, सेवेंटी सिक्स। अरे बात समझ में आ गया। चलिए नेक्स्ट पावर वन फोर फोर जीरो कितने यूनिट के लिए? छः हज़ार चार सौ। तो one four four zero divide by छः हज़ार चार सौ कर लो, पॉइंट टू थ्री, तेईस पैसे, हाँ ट्वेंटी टू ट्वेंटी थ्री जो भी है। इधर तो सेम ही रहेगा। तीन हज़ार दो सौ into zero point two three, seven thirty six, zero point two three से किया रहेगा तो सेवन थर्टी सिक्स आएगा। हाँ फिर जीरो पॉइंट टू थ्री को चार हज़ार आठ सौ से मल्टीप्लाई करो, twenty four, one one zero four, one one zero four. फिर रिपेयरिंग का खर्चा सत्रह सौ कितने यूनिट का है? छः हज़ार चार सौ। डिवाइड करो, पर यूनिट कितना आ रहा है? Zero point zero point twenty seven, point round off कर दिया है, ठीक है। फिर इधर भी जीरो पॉइंट ट्वेंटी सेवन, तीन हज़ार दो सौ यूनिट। फिर जीरो पॉइंट टू सेवन, चार हज़ार आठ सौ। समझ में आ गया। नेक्स्ट रिपेयर्स हो गया। फिर उसके बाद मिसलेनियस है फाइव फोर्टी कितने यूनिट के लिए? छः हज़ार चार सौ। तो मिसलेनियस डाल देंगे छः हज़ार चार सौ, जीरो पॉइंट जीरो एट, छः हज़ार चार सौ तो इधर तो सेम ही रहेगा। जीरो पॉइंट जीरो एट तीन हज़ार दो सौ से मल्टीप्लाई करो, two fifty six, zero point zero eight multiply by चार हज़ार आठ सौ, थ्री एटी फोर। इतने ही वेरिएबल एक्सपेंसेस है, फिक्स्ड है, बट इसके ऊपर कुछ एडजस्टमेंट दिया है, वो भी अपन देखने वाले हैं। तो पहले टोटल कर लेते हैं। तो आप एक जन इसका टोटल इसका टोटल करोगे, अपने को टोटल मिल जाएगा। इसका टोटल, इसका टोटल, इसका टोटल, इसका टोटल, इसका टोटल, इसका टोटल, ठीक है। अब आ जाता हूँ फिक्स्ड। फिक्स्ड कॉस्ट के बारे में क्या बोला था कि prepare flexi budget at fifty percent, seventy five percent assuming that the selling price is forty per unit and fixed admin overhead is three thousand six hundred. अब यहाँ पे कहीं भी फिक्स एडमिन एक्सपेंसेस दिया है क्या? नहीं, सिर्फ टोटल एक्सपेंसेस दिया है ट्वेंटी थाउजेंड सिक्स। तो ये तो सब में फिक्स्ड ही रहेगा, twenty thousand six eighty eight, twenty thousand six eighty eight. ये यहाँ से है बेटा, दिया है ना, तो जो इधर रहेगा वही खर्चा इधर भी रहेगा, वही खर्चा इधर भी रहेगा। उसको रेट पर यूनिट से कोई लेन देन है क्या? नहीं। तो मैंने पहले इधर लिखा यूनिट कितना है 6400, डिवाइड किया, ये मिल गया। मेरे को रेट पर यूनिट्स का काम नहीं रहता है। फिर 20,600 लिया, इससे डिवाइड करोगे तो ये आ जाएगा। फिर 20,680 लिया, 4008 से डिवाइड किया, ये आ गया। उसके अलावा एडमिन ओवरहेड्स के बारे में बोला है, कितना खर्चा आने वाला है, एक्स्ट्रा खर्चा आने वाला है 3600 50% एंड 70% के लिए। तो भाई 3600, 3600 इधर भी, 3600 इधर भी, ये एक्स्ट्रा खर्चा हुआ है जो क्वेश्चन में दिया नहीं था, तो हमने एक्स्ट्रा फिक्स्ड एक्सपेंसेस किया है। बात समझ में आ गया? Adjustment, fixed admin overheads are 3600, fixed cost and fixed admin expenses. अब दोनों को ऐड करेंगे तो टोटल फिक्स्ड कॉस्ट मिल जाएगा, टोटल फिक्स कॉस्ट मिल जाएगा, टोटल फिक्स कॉस्ट मिल जाएगा। ये समझ में आया? अब इन दोनों को प्लस करेंगे तो क्या मिल जाएगा? कॉस्ट। तो टोटल कॉस्ट मिलेगा, इन दोनों को ऐड करो तो रेट पर यूनिट, इन दोनों को ऐड करो तो कॉस्ट मिल जाएगा। 24.28 प्लस थर्टीन, अ, 3.8, 28.07, इनका कॉस्ट, इनका कॉस्ट एंड इनका कॉस्ट। सेलिंग प्राइस कितना बोला है? 40 रुपया। कुछ भी हो जाओ सेलिंग प्राइस तो रहने वाला है 40। तो अगर सेलिंग प्राइस 40 है, मेरा खर्चा 28 है, तो बैलेंसिंग फिगर मेरा प्रॉफिट रहेगा। तो 40 में से 28.07 माइनस करेंगे तो कितना आ रहा है? 40 माइनस 28.07, eleven, eleven point, eleven, eleven, eleven point nine three. Unit कितना? 6400। पहले इधर सेल्स लिख देने का, बाद में प्रॉफिट निकलेगा, बिकॉज सेलिंग प्राइस मालूम है। समझा? इधर आते, इधर भी सेलिंग प्राइस तो 40 ही रहेगा, कॉस्ट कितना है 31, माइनस करो 0.87, 8.13, यूनिट कितना 3200, तो 8.3 इंटू 3200, 26। इधर भी 40 रुपये ही रहेगा, 29.34 से माइनस कर दो 0.66, यूनिट कितना है 4800। देखो सबका च-, सेलिंग प्राइस 40 ही रखा है, तो पहले ये निकालना है, कॉस्ट मालूम तो डिफरेंस क्या रहेगा, प्रॉफिट। ऐसा कर लो। समझा सम कैसे सॉल्व होता है? FLEXI BUDGET क्लियर हुआ दोनों। इधर भी सेम, पहले सेल्स लिख लेना चाहिए, कॉस्ट मालूम है तो डिफरेंस आपका प्रॉफिट। अभी एनिमेशन वैसा था इसलिए मैंने एक्सप्लेन किया, बट पहले आप सेल्स लिख दो, यूनिट्स मालूम है, सेल्स प्राइस मालूम है, तो पहले सेल्स लिखो, कॉस्ट मालूम है तो उसके बाद आप क्या निकालोगे, प्रॉफिट। सम क्लियर हुआ बजट का। चलिए फिर आज क्लास में इतना ही करते हैं। होपफुली वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, फ्रेंड्स ग्रुप में शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you for watching the video.